नमस्कार दोस्तों, मैं हूं mamta tiwari और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल mamtasway में। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी हमेशा की तरह ज़रूर लिखे। तो चलिए दोस्तों, आप सभी को रक्षाबंधन राखी की ढेरों सारी शुभकामनाएं इन एडवांस। तो आज हम रक्षाबंधन से जुड़ी कई ऐसी महत्वपूर्ण बातें आज इस वीडियो में जानेंगे कि भाई को जब हम लिफाफे में, इन्वेलप में राखी जो भेजते हैं, ऐसे तो कई लोग ऑनलाइन भेजते हैं तो आप अपना देख लीजिएगा, लेकिन जब हम लिफाफे में राखी भेजते हैं तो कौन-कौन सी चीज़ें हम अपने भाई को आशीर्वाद के रूप में भेजनी चाहिए। ठीक है, राखी तो सभी भेजते हैं, लेकिन साथ में और कौन सी चीज़ें भेजनी है और कौन सी चीज़ें नहीं भेजनी है, और साथ में और भी कुछ महत्वपूर्ण बातें हम जानेंगे कि हम, जैसे आपके भाई दूर हैं तो आप राखी कहाँ बांधें, किसको बांधें, जिन भाइयों की बहन नहीं है उनको राखी कौन बांधेगा, और घर में राखी किसके किसके लिए हमें भेजनी बहुत अधिक ज़रूरी है, महत्वपूर्ण है। तो इसी प्रकार के कई ऐसे बातें जानेंगे। और एक चीज़ और जानेंगे कि गिफ्ट तो सभी देते हैं, सारे दुनिया में सभी अपने अपने बहन को एक से बढ़ के एक गिफ्ट देते हैं, लेकिन कौन सी गिफ्ट बहन को देना, कौन कौन सी चीज़ें बहुत अधिक शुभ माना जाता है बहन बेटी को, जो कि एकदम आप रक्षाबंधन के दिन जितने भाई हैं, जितनी भौजाइयाँ हैं, मतलब भाभियाँ, वो अपनी बहन, बहन बेटी को क्या देंगी जो कि बहुत अधिक शुभ माना जाता है। तो इसके लिए मैं आपके साथ कई ऐसे महत्वपूर्ण बातें शेयर करूंगी, आप लोग ध्यान रखिएगा, एक एक स्टेप फॉलो कीजिए, तब आपको समझ में आएगा कि आपको कैसे क्या करनी है। तो इसी के ऊपर आज का हमारा वीडियो है। इससे पहले दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप सभी के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि लिफाफे में, इन्वेलप में हमें क्या-क्या डालकर भाई के लिए भेजनी है। ठीक है, तो ये देखिए, सबसे पहली चीज़ तो राखी है, जो कि सबको मालूम है, और ये मेरी पुरानी राखी है, नई नहीं है। तो देखिए, एक भैया भाभी राखी के नाम से भी जानते हैं, डबल डबल आता है, और उसको लूम्बा रा-, राखी के नाम से भी हम जानते हैं। तो सबसे पहली चीज़ हम इसमें राखी डालेंगे। ठीक है, दूसरी चीज़ क्या है, अपने भाई के लिए हमें जो भेजनी है अक्षत। तो देखिएगा, एक भी इसमें खंडित चावल ना हो, थोड़ा सा ध्यान से दो चार दाना ही रहे, लेकिन ज़रूर भेज दीजिएगा आशीर्वाद के रूप में, और टूटा फूटा चावल ना हो, हाथों पर लेके चेकआउट कर लीजिएगा। और अगली चीज़ क्या है कि सिंदूर तिलक लगाने के लिए, ठीक है, रोली लिया जाता है, लेकिन आप लोग को रोली मिलता नहीं है तो आप लाल सिंदूर भी उसकी जगह रख सकते हैं। रोली मिले तो रोली ही लगाया जाता है जेंट्स को, मर्दों को। ठीक है, तो ये भी हो गया। अगली चीज़ क्या है कि मिठाई, तो मिठाई हम कैसे भेजेंगे भाई का मुंह मीठा कराने के लिए आशीर्वाद के रूप में? तो कई ऐसे लोग हैं ना, जैसे इन्वेलप में, लिफाफे में पैसा डाल देते हैं, तो आप लोग पैसा मत डालिएगा, क्योंकि पैसा डालने से क्या होता है, हमारी राखी जो है समय पर नहीं पहुंच पाती और कोई ना कोई पैसे के लालच में इसको खोल देते हैं और फिर राखी हमारी जहाँ रहती है वहीं रुक जाती है। तो पैसा कभी ना डालें। आप चाहे तो गूगल पे वगैरह कर सकते हैं, ऑनलाइन मिठाई वगैरह भेज सकती हैं, लेकिन ना भेजें। लेकिन जो उस प्रकार से नहीं करती हैं वो क्या करेंगी, आप अपने भाई के लिए थोड़ा सा शक्कर मुंह मीठा करने के लिए, इससे भी कम लीजिएगा क्योंकि ये थोड़ा सा मेल्ट हो जाएगा, गल जाएगा, तो एकदम कम, बस भाभी को बोल दीजिएगा कि मुंह में थोड़ा सा स्पर्श करा दे भाई को, लेकिन पक्का अपने हाथों से ना ये शक्कर जो है, चीनी जो है ज़रूर इसमें डालकर भेज दीजिएगा। तो पता चल गया कि ये तीन चीज़ें हमें भेजनी है और पैसा हमें नहीं भेजनी है मिठाई के लिए, नहीं तो राखी हमारी नहीं पहुंच पाएगी। आप ऑनलाइन कर सकते हैं और इस पे अच्छे से एड्रेस वगैरह लिख दीजिएगा, पिन कोड वगैरह डाल दीजिएगा कि आपकी राखी जो है समय से पहुंच जाए। कम से कम दस दिन हाथ में लेकर तब भेजिएगा, नहीं तो जल्दी में लोग सोचते हैं लास्ट में भेजेंगे और लास्ट मोमेंट में क्या होता है कि हमारी राखी नहीं पहुंच पाती है, इसलिए समय से भेज दीजिएगा, ठीक है। और जो दूसरा नियम है कि मान लीजिए आप मायके में गई हैं और आपके भा, भाई जो है कहीं दूर रहते हैं, आपके मायके में नहीं है भाई, तो क्या कीजिएगा, भाभी से ना उनका सिंदूरा ले लीजिएगा और सिंदूरा में देखिए मैं अपने लास्ट वीडियो में बांध कर आपको दिखाई थी, तो इसमें ना आप क्या कीजिएगा कि अच्छे से राखी के दिन, राखी के दिन आप लोग ऐसे बांध देने से सिंदूरा में भी शुभ माना जाता है। और राखी जो है बहुत नज़दीक है, आप लोग को मालूम है ना 11 अगस्त को रक्षाबंधन है, तो उसके लिए डेट और टाइमिंग भी मैं वीडियो में डाल दूंगी, आप लोग चेकआउट कर लीजिएगा मुहूर्त कि कब हमें बांधनी है। तो 11 को हम लोग रक्षाबंधन का त्यौहार मनाएंगे। तो आप इस प्रकार से सिंदूरा में जब मायके गई हैं तब, दूर है तो आप इस प्रकार के इन्वेलप में भी भाई के पास भेज सकती हैं और भाभी के घर भेज सकती हैं, लेकिन मायके गई हैं भाई नहीं है तो ऐसे आप कर लीजिएगा। तो ये हो गया हमारा दूसरा नियम, ठीक है, समझ में आ गया। तीसरा नियम क्या है कि राखी किसके किसके लिए हमें भेजनी है, आपको समझा दूं। तो देखिए राखी जो है भाई के लिए भी भेजते हैं, भाभी के लिए भी भेजते हैं और भतीजे के लिए भी भेजते हैं। अगर आप बुआ हैं तो देखिए आप भतीजे को भी बुआ राखी बांधती है, ठीक है। बहुत सारी मेरी बहनों को ये बात मालूम होगी कि भाभी के लिए भी मान लीजिए राखी हो गया, ये भाई के लिए हो गया, और आपके घर में जितने भतीजे हैं आप उनके लिए भी रक्षाबंधन भेज सकती हैं, क्योंकि बुआ भी भेजती है भतीजों के लिए, केवल बहनें ही अपने भाई के लिए नहीं भेजती है। तो जब कभी भी भाई को भेजिए और भाभी को भेजिए तो भतीजे को मत छोड़िएगा। समझ में आ गया राखी को भेजने और बांधने के लिए जितने महत्वपूर्ण नियम थे सब कुछ मैं आपको बता दी। तो अब मैं इसको हटा देती हूँ। अब चलिए अगली चीज़ जानेंगे कि भाई लोगों को गिफ्ट में क्या अपनी बहनों को देनी चाहिए। तो चलिए उसके लिए भी मैं दिखा देती हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जिनकी बहन शादीशुदा है, शादीशुदा बहनों के लिए बता दूँ कि क्या देना अति शुभ माना जाता है, कौन सी एक चीज़ है कि आपको देनी चाहिए। तो देखिए, अगर आपकी बहन शादीशुदा है तो आपको एक चीज़ देनी है, वो क्या है? तो देखिए ये चीज़ ना अगर मायके से भाभी जो है या भाई जो है अगर अपनी बहन को देते हैं, ऐसे देने का तो कोई लिमिट नहीं है, कोई सीमा नहीं है, लेकिन ये क्या है, मायके से अगर चूड़ी और बिछुआ अगर मिलता है ना तो इससे सुंदर तो और शुभ कुछ होता ही नहीं है। तो आप इस प्रकार किसी भी डिज़ाइन का बिछुआ ले सकते हैं अपनी बहन को देने के लिए, मोती वाले हैं। तो मैं आपको आइडिया के लिए बस थोड़ा सा दिखा दे रही हूँ। तो अगर आपकी बहन आती है राखी बांधने के लिए, बहुत अधिक महंगा ये नहीं आता है, देखिए कोई ऐसा नहीं है कि इसमें लाखों दो लाख लगने वाला है, लेकिन ये शुभता का प्रतीक माना जाता है। अगर आपकी बहन शादीशुदा है तो आपको ये बिछुआ जरूर देनी चाहिए, ठीक है। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ें आपको दिखा दी। और साथ में देखिए वस्त्र तो जरूर दीजिएगा। अगर आपको साड़ी देनी है तो आप साड़ी भी दे सकते हैं। कई ऐसे लोग हैं ना कि साड़ी नहीं, मतलब नहीं देते हैं, लेकिन एक वस्त्र का नियम पक्का कर दीजिएगा। तो ये तो मेरा पेटीकोट का कपड़ा है, इस जगह पे आप चाहें तो ब्लाउज पीस भी ले सकते हैं, ठीक है। और ब्लाउज पीस के साथ आपको क्या लेनी है, सिंदूर और ये हो गया बिंदी, ठीक है, सिंदूर और बिंदी और ये चूड़ी। तो इतनी चीज़ें आपको अपनी ननद को ज़रूर देनी है। मतलब जितनी भाभियाँ हैं ना, इतना सोच कर तो आपको रखनी ही चाहिए। ऐसे आपकी मर्जी है, इससे अधिक भी दे सकती हैं, इससे कम भी दे सकती हैं, लेकिन अगर आपको भगवान ने उस लायक बनाया तो एक साड़ी वस्त्र जरूर दीजिए अपनी ननद बेटी को, जो ही है। शादीशुदा महिलाओं को तो पक्का ही दिया जाता है। और ये सब चीज़ें नहीं देना चाहती हैं तो आप एक बिछुआ, एक बिंदी का पत्ता और एक सिंदूर की डिब्बी, इस पे मुद्रा कुछ, जैसे आप इक्यावन रुपए रख कर भी इतना तो दे ही सकते हैं अगर देने का आपको मन है तो, ठीक है। रक्षाबंधन का सबसे महत्वपूर्ण और सबसे शुभ जो बोलते हैं ना, ये गिफ्ट हो गया। इससे सुंदर एक सुहागिन औरत के लिए और आपकी बहन के लिए कुछ हो ही नहीं सकता। और वस्त्र तो आपके हाथ में है, देना ना देना, एक ब्लाउज पीस भी कम से कम ले सकते हैं, और साड़ी है तो इतनी सब चीज़ें आप अपनी बहन को दे सकते हैं, ठीक है। अगर और कुछ नहीं देना है तो बिछुआ जरूर दीजिएगा और सिंदूर और बिंदी। इसमें से अगर आप चाहे तो साड़ी हटा सकते हैं, अगर आपको नहीं, मतलब देने का अपना अपना बजट भी है ना, सब अपना बजट के अनुसार लोग काम करते हैं, लेकिन बिछुआ कोशिश कीजिएगा कि अपनी बहन को ज़रूर दीजिएगा अगर शादीशुदा है तो, ठीक है। तो ये हो गया शादीशुदा लोगों के लिए। और अगर आपकी बहन जो है कुंवारी है, मतलब शादी नहीं हुई है, तो उनको ऐसे आपकी मर्जी है, लोग आजकल बहुत सारी चीज़ें बहनों को देते हैं तो आप कुछ भी दे सकते हैं, लेकिन मुद्रा पैसा देना कभी ना भूलें लड़कियों को, क्योंकि आपको मालूम है ना कि लड़कियों को लक्ष्मी माता का स्वरूप मानते हैं। तो 10, 5, 20, 50, 500, हज़ार तो कुछ भी आप गिफ्ट दे रहे हैं उसके साथ मुद्रा देना बिल्कुल मत भूलिएगा, जो कि लक्ष्मी माता का स्वरूप मानते हैं। जितना आपका बजट है उसके अनुसार पैसा ज़रूर दीजिएगा अगर कुंवारी आपकी बहन है तो। और शादीशुदा वाली को भी ये मुद्रा ज़रूर देना चाहिए, दक्षिणा स्वरूप हम देते हैं, मतलब गिफ्ट तो है ही, लेकिन आपको मालूम है ना खोइछा वगैरह देते हैं तो उसमें बहन बेटियों को लक्ष्मी माता को देकर ही हम उनको उनकी विदाई करते हैं, तो खोइछा में भी हम पैसा डालते हैं। और ये हो गया गिफ्ट की बातें, तो गिफ्ट के साथ पैसा देना कभी ना भूलें। तो अभी आशा करती हूँ कि आप लोगों को सभी बातें समझ में आ गई होंगी कि कुंवारी बहन को क्या देना है और शादीशुदा को क्या देना सबसे अधिक महत्वपूर्ण है, तो बिछिया, ठीक है। तो यही तक का था आज का हमारा वीडियो। आशा करती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से मेरी बहनों को बहुत अधिक लाभ मिलेगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए।